नमस्कार friends, welcome my channel friends. जय श्री गणेश जी, जय श्री गणेश जी। फ्रेंड्स, आज की video स्टार्ट करते हैं। गणेश विसर्जन 2024, गणेश जी का पांचवें सातवें दिन विसर्जन मुहूर्त यहाँ जाने, न करें ये गलती। गणेश विसर्जन 2024, गणेश विसर्जन के लिए गणेश चतुर्थी से पांचवां, सातवां और अनंत चतुर्दशी का दिन बहुत शुभ माना जाता है। कहते हैं शुभ मुहूर्त में बप्पा को विदाई दी जाए तो सुख समृद्धि बनी रहती है। गणेश विसर्जन 2024 रेशियो 7 सितंबर को गणेश चतुर्थी पर देश भर में बप्पा की स्थापना हुई थी। इस दिन से 10 दिवसीय गणेश उत्सव शुरू होता। अनंत चतुर्दशी अनंत चतुर्दशी के दिन बप्पा को विदाई दी जाती है। गणपति मूर्ति गणपति का विसर्जन होता है। हालांकि लोग मान्यता अनुसार गणेश विसर्जन डेढ़, तीन, पाँच या सातवें दिन भी करते हैं। ऐसे में पंचांग के अनुसार पांचवें या सातवें दिन गणेश जी का विसर्जन मुहूर्त यहाँ जाने, क्योंकि जिस तरह गणपति स्थापना मुहूर्त में की जाती है उसी तरह विसर्जन भी शुभ समय देखकर ही करना चाहिए। इससे बप्पा की पूजा का संपूर्ण फल मिलता है, शुभ कार्य संपन्न होता है। गणेश विसर्जन कब है 2024? गणेश विसर्जन गणेश चतुर्थी के दिन, इसके अगले दिन, तीसरे दिन, पांचवें दिन, सातवें दिन और अनंत चतुर्दशी के दिन किया जा सकता है। यहाँ नोट कर ले गणपति विसर्जन की सभी तिथियां और मुहूर्त। पांचवें दिन गणेश विसर्जन मुहूर्त 2024, गणेश विसर्जन 2024 डे 5। प्रातः मुहूर्त शुभ सुबह दस बज के चौवालीस मिनट, दोपहर बारह बज के सत्रह मिनट। अपराह्न मुहूर्त चर लाभ दोपहर तीन बज के चौबीस मिनट, शाम छह बज के इकतीस मिनट। सायाह मुहूर्त शुभ अमृत चर रात सात बज के सत्तावन मिनट, प्रातः रात के बारह बज के अठारह मिनट, सितंबर बारह। उषाकाल मुहूर्त लाभ सुबह तीन बज के ग्यारह मिनट, सुबह चार बज के अड़तीस मिनट, सितंबर बारह। सातवें दिन गणेश विसर्जन मुहूर्त 2024, गणेश विसर्जन 2024 डे 7। प्रातः मुहूर्त चर लाभ अमृत सुबह छह बज के पाँच मिनट, सुबह दस बज के चौवालीस मिनट। अपराह्न मुहूर्त चर शाम चार बज के पचपन मिनट, शाम छह बज के अट्ठाईस मिनट। अपराह्न मुहूर्त शुभ दोपहर बारह बज के सत्रह मिनट, दोपहर एक बज के पचास मिनट। रात्रि मुहूर्त लाभ रात नौ बज के तेईस मिनट, रात दस बज के पचास मिनट। रात्रि मुहूर्त शुभ अमृत चर प्रातः बारह बज के सत्रह मिनट, सुबह चार बज के अड़तीस मिनट, सितंबर चौदह। अनंत चतुर्दशी पर गणेश विसर्जन मुहूर्त गणेश विसर्जन ऑन अनंत चतुर्दशी।
प्रातः मुहूर्त चर लाभ अमृत सुबह नौ बज के ग्यारह मिनट दोपहर एक बज के सैंतालीस मिनट। अपराह्न मुहूर्त शुभ दोपहर तीन बज के उन्नीस मिनट शाम चार बज के इक्यावन मिनट। सायाह मुहूर्त लाभ रात सात बज के इक्यावन मिनट रात नौ बज के उन्नीस मिनट। रात्रि मुहूर्त शुभ अमृत चर रात दस बज के सैंतालीस मिनट सुबह तीन बज के बारह मिनट सितंबर अठारह। गणेश विसर्जन की विधि। गणेश विसर्जन विधि। गणेश विसर्जन वाले दिन बप्पा पूजा में उनकी पसंदीदा वस्तु जैसे दूर्वा, मोदक, डू, सिंदूर, कुमकुम, अक्षत, पान, सुपारी, लौंग, इलायची, हल्दी, नारियल, फूल, इत्र, फल अर्पित करें। पूजा के समय ओम श्री विघ्नराजाय नमः मंत्र का जाप करें। घर या पंडाल जहां गणपति स्थापित किए हो वहां आरती और हवन करें। अब एक पाट पर गंगा जल छिड़कें, उस पर स्वास्तिक बनाकर लाल कपड़ा बिछाएं। गणपति प्रतिमा और उन्हें अर्पित की सभी सामग्री पाट पर रखें और फिर ढोल नगाड़ों के साथ झूमते गाते गुलाल उड़ाते हुए विसर्जन के लिए निकलेंदी। तालाब के तट पर विसर्जन से पूर्व दोबारा गणेश जी की कपूर से आरती करें। जाने अनजाने में हुई गलती की माफी मांगे, अगले साल आने की कामना करें। गणेश विसर्जन पर इन बातों का रखें ध्यान। गणेश विसर्जन से पहले पूजा के दौरान हुई गलतियों की क्षमा याचना करें। साथ ही बप्पा से अगले बरस फिर आने की प्रार्थना करें। विसर्जन के दिन काले कपड़े न पहनें, किसी को गलत शब्द न कहें, अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें। गणपति विसर्जन के दौरान इस मंत्र का कर सकते हैं जाप। ओम यान्तु देवगणा सवे पूजामादाय मामकीम इष्टकाम समृद्धयर्थ पुनरपि पुनरागमनाय च या गम गणपत्ये नमः मंत्र का जाप किया जा सकता है। फ्रेंड्स, मारे video कैसे लगा है जरूर कमेंट करके बोलना। Friends please please like comment subscribe और शेयर करना नहीं भूलना। और friends thank you thank you thank you so much और धन्यवाद। जय गणपति मोरिया, जय गणपति मोरिया।